बच्चत होगा गिरस्त को भी समय का और लेबर का भी समय का बन बच्चत होगा जो 500 रुपिया लगे गें वो 2800 रुपिया मेरा काम होगा है मकई का सीजन है और अभी खेतों में किसान मकई के फसल कटवा रही है मकई के फसल को कम से कम लागत में और वह भी तेजी के साथ काटने की एक नई तकनीक आ गई है यह तकनीक कहीं और से नहीं बलकि जार्खन के मज़दूरों ने दिखाई है आज मनिहारी के गोगा बेल जहील के निकत मनिहारी मुख्या संक्य अध्याक्ष सह नीमा पंचायत के मुख्या रामजी यादव द्वारा इस नई तकनीक से अपने खेत में मकई की फसल कटवाई जा रही थी यह फसल जहार्खन के मज़दूरों द्वारा काटी जा रही थी मौके पर मौझूद मुख्या रामजी यादव ने हमारे मनिहारी समधाता मिठ्चू को बताया कि जहार्खन के मज़दूरों द्वारा अपनाई गई यह तकनीक काफी बहतर है और इससे मकई की फसल को काटने में काफी कम लागत आती है इसलिए उन्होंने जिले के सभी किसानों से यह अपिल करते हैं कहा कि आप सभी किसान भाई इसी तकनीक से अपनी मकई की फसल कटवाए जिससे आपकी लागत कम आएगी इस मकई की तोरने के लिए हम जर्खंट से लाए है पाकुड बढारवा से जो इलो का तरीका जो तोरने का है यह भुट्टा तोरते हैं और डायरेक्ट तो एक भुट्टा छिलते हैं और गाच को गिरा देते हैं उससे सुवधा होता है अधिया का फरक परता है और यहां का साथ ही मुख्या राम जी यादव ने फसल काटने वाले मजदूरों से भी अपेल करते वे कहा कि आप सब मजदूर भाई भी इस तकनिक को सीख ले ताकि कम से कम लागत में और जल से जल्द फसल को काटा जा सकी हम लोद चाहेंगे के मनयारी परक हंड का जो भी यहां का लेवर है कटिहार जिला में इस तरीका से यहां ही लो भी छिले कि बचचत होगा गिरश को भी समय समय का और लेवर का भी समय का बचत होगा और फैय जल्दिबादी में खेती सिम्ट आ जाता है। इसलिएक च्छिला हुआ है, डायर्यक च्छिला गया ह। और ट्रेक्टर में लोड कर दिया। और वो यहां काया का है कि मक्का काटता है, मक्कटी काटके गिरा दिया। उसके बाद छिलेगा, तब उठाएगा तब टेलर में लूड़ करेगा, तो ज्यादा मेहनत है, इसमें कम मेहनत है, इसलिए हम चाहते हैं, कि मन्यारी परकन के, जितना भी लेवर है, मजदूर किलास के भाई है, वो इसी परकिरिया से करें, जितना जल्दी बादी, असल सिंदाज है, किसान को भी फ मक्का भी किये थे, गेमू भी किये थे, जाओगा भी किये थे, धनिया का भी खेती किये थे, सब खेती मिलाजुला के करते हैं, और मक्का थोड़ा ज्यादा करते हैं.